हेलो एवरीवन, मैं RadheTailor. आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ जॉगर्स पैंट की Ankle Length और Narrow fitting Kaise Hota Hai और आप इसे कैसे सीख सकते हो। इस वीडियो में आपको लाइव एग्जांपल Perfect Finishing के साथ Joggers Pant Ki Length और Narrow fitting बना के बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, दोस्तों हमारे पास है zara की जॉगर्स और आप इसे देख सकते हैं। इसकी लेंथ करनी है 35 और इसकी नैरो करनी है थाई टू बॉटम 0.75 0.75 मतलब पौना पौना इंच इसको नैरो करेंगे थाई टू बॉटम और इसकी लेंथ करेंगे और इसकी जो लेंथ का जो जॉगर्स है वही कट करके वापस ऊपर लगाएंगे और ये लगता भी है कि नहीं, ये सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में बता। जॉगर्स पैंट को मेजरमेंट करने के लिए हमें चाहिए होगा एक मेजर टेप और जॉगर्स पैंट को कटिंग करने के लिए हमें चाहिए होगा एक कैंची और हमें चाहिए होगा एक चौक निशान मारने के लिए। जॉगर्स पैंट को बनाने के लिए हमें तीन धागा चाहिए होगा सेम कलर का और हमें चाहिए होगा एक T-shirt बनाने की मशीन। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं हमारे पास ये मशीन है। इस मशीन से मैं इसका जो जॉगर्स का लेंथ और Narrow fitting है वो बनाऊंगा। सो दोस्तों मैं आपको बता दूं इसकी लेंथ और Narrow fitting बनानी है तो इसको लेंथ को मैं कट कर लेता हूँ और इस पैंट को अच्छे से सीधे तरीके से हम इसको रख लेंगे और एकदम अच्छे से रखेंगे ताकि ऊपर नीचे ना हो जाए और हम इसकी लेंथ मापेंगे, मेजरमेंट करेंगे। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं इसकी टोटल लेंथ है थर्टी एट एंड हाफ इसकी जॉगर्स की टोटल लेंथ है और हम इसकी लेंथ करेंगे 35 और इसको 35 पे कट करने के बाद ये जो जॉगर्स है वो वापस से ऊपर लगाना है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं ये तीन इंच का जॉगर्स है तो तीन इंच के जॉगर्स पे हम इसको ढाई इंच पे मार्किंग करेंगे। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं तीन इंच का जॉगर्स है पर हम इसकी ढाई इंच पे मार्किंग करेंगे और ढाई इंच पे कट करेंगे और इस जॉगर्स को वापस ऊपर लगाना है और हाफ इंच का मार्जिन भी चाहिए तो इसके लिए हम ढाई इंच पे कट करेंगे और उसके बाद इसको वापस से अटैच करेंगे। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं कि इतना कपड़ा बच रहा है और ये ये वापस कुछ इस तरह से लगाना पड़ेगा हमको। तो इसके लिए हम इसका जो बाकी का बचा हुआ कपड़ा है उसको हम कट करके हटा देंगे कुछ इस तरह से। थोड़ा सा मार्जिन हमें रखना पड़ेगा और इसको कुछ इस तरह से कट करके हटाना पड़ेगा और दोनों जॉगर्स लेफ्ट और राइट जो दोनों हैं उन दोनों को हमको कुछ इस तरह से कट करना पड़ेगा और इसको वापस से कट करके हटाना पड़ेगा और ये जो जॉगर्स है वही वापस से हमको लगाना है। सो, दोस्तों जॉगर्स पैंट की जो ग्रिप होती है वो कट करके हमने हटा लिया और ये इसका बचा हुआ कपड़ा है और हमने दोनों ग्रिप को निकाल लिया है और इसको वापस से हमको लगाएंगे। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं इसकी जो ग्रिप है वो हमको वापस से लगानी है, लेकिन इसको लगाने से पहले हमको point seventy five, point seventy five narrow करनी पड़ेगी थाई टू बॉटम। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं पैंट को उल्टा कर लेने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह से पौना पौना इंच थाई टू बॉटम हमको नैरो करनी है कुछ इस तरह से। तो आपको आप इसे देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरह से थाई टू बॉटम आपको नैरो करनी पड़ेगी। जॉगर्स पैंट की thigh to bottom narrow fitting कुछ इस तरह से करनी पड़ती है। हमने लेफ्ट साइड का कर लिया और राइट साइड का अभी कर लेते हैं और इसको कुछ इस तरह से फिटिंग करना पड़ेगा और इसको आपको बहुत ज़्यादा ध्यान से और बहुत ज़्यादा आराम से आपको स्टिच करनी है और इसको थाई टू बॉटम करनी है कुछ इस तरह से और इसके सारे धागे आपको कट कर लेना है। और ये जो जॉगर्स होती है यहाँ पे कुछ आपको इस तरह मोड़े की जो लाइनिंग होती है उसको आपको अच्छे से बैठाना पड़ेगा और यहाँ पे कुछ इस तरह से आपको स्टिच करनी है। स्टिचिंग एकदम कॉर्नर से मारनी पड़ेगी आपको ताकि इसकी जो फिनिशिंग आए वो थोड़ी सी निखर के आए और एकदम अच्छा लुक आए। इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा ध्यान से और बहुत ही ज़्यादा आराम से आपको स्टिच करनी है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं यहाँ पे आपको कुछ अच्छे से इस तरह से मैच करनी पड़ेगी ताकि इसकी जो फिनिशिंग है वो निखर के आए और इसके सारे धागे आपको कट कर लेना पड़ेगा और इसको वापस से इंटरलॉक भी हम मारेंगे ताकि इसकी फिनिशिंग थोड़ी सी और निखर के आए। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं ये जॉगर्स लग चुका है और राइट साइड का रेडी हो चुकी है और लेफ्ट साइड का रेडी कर लेते हैं हम इसको। और आप इसे देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरह से आपको इसकी भी लाइनिंग अच्छे से मैच करनी पड़ेगी और इसको कुछ इस तरह से बैठाना पड़ेगा ताकि इसकी जो फिनिशिंग आए वो एकदम अच्छे से निखर के आए। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं इसकी जो लाइनिंग होती है वो भी आपको अच्छे से मैच करनी पड़ती है। सो दोस्तों Joggers Pant Ki Ankle Length और Narrow fitting जो होती है वो कुछ इस तरह से होती है और कुछ इस तरह से बनाया जाता है। और आप इसे देख सकते हैं इसकी जो Perfect Finishing था इसकी लेंथ और Narrow fitting हो चुकी है, एकदम रेडी हो चुकी है। लेकिन हम इसको जो थोड़ा सा इंटरलॉक मारेंगे क्योंकि इसका जो धागा होता है वो निकल ना जाए, इसके लिए हम इसको थोड़ा सा इंटरलॉक मार के अच्छे से फिनिशिंग दे देंगे। तो यहाँ पे कुछ इस तरह से आपको स्टिचिंग करनी पड़ेगी और इसका जो धागा वगैरह निकलता है उसको आपको अच्छे से लॉक कर देना पड़ेगा ताकि इसकी जो फिनिशिंग आए वो एकदम परफेक्टली आए। और इसका सारा धागा हमको इसको कुछ इस तरह से कट कर लेना है। और इसकी जो फिनिशिंग होती है लेफ्ट साइड का हो चुका है, राइट साइड का इसको हम कर लेते हैं। और यहाँ पे भी आपको बहुत ध्यान से आपको कुछ इस तरह से स्टिचिंग करना पड़ेगा और इसके भी धागे हम अच्छे से कट कर लेंगे। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं हमारी जो जॉगर्स पैंट है वो रेडी हो चुकी है। सो दोस्तों Joggers Pant Ki Ankle Length और Narrow fitting Perfect Finishing के साथ हमने इसको रेडी कर लिया और आप इसे देख सकते हैं इसकी जो लाइनिंग होती है वो भी परफेक्टली मैच हो रहा है और इसके इंटरलॉक भी हमने परफेक्टली किया है। और इसकी जो narrow thigh to bottom narrow fitting है वो भी आप इसे देख सकते हैं, इसकी जो Narrow fitting है वो भी परफेक्टली हमने इसे कर लिया है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं, लेकिन हमने इसका बाकी का बचा हुआ कपड़ा हमने कट नहीं किया है कि इन फ्यूचर हमें कभी ओपन करने की ज़रूरत पड़ी तो हम इसको आसानी से ओपन कर सकते हैं और इसमें कोई होल नहीं होगा क्योंकि जो T-shirt का जो मशीन होता है वो बहुत ही अलग ही होता है। तो उसके मशीन से स्टिच करने के बाद आपकी जो कपड़े होते हैं उसमें होल बिल्कुल नहीं पड़ते हैं। तो ये इसकी बहुत अच्छी खासियत होती है। ग्रिप को अटैच करने के बाद हमने इसका जो इंटरलॉक होता है वो भी एकदम अच्छे से कंप्लीट कर लिया है और आप इसे देख सकते हैं ये इसका बाकी का बचा हुआ कपड़ा है जो कि ये है। और हमने इसकी लेंथ 35 इंच की थी तो 35 इंच लेंथ हमने एकदम Perfect Finishing के साथ इसकी लेंथ और नैरो रेडी कर लिया और आप इसे देख सकते हैं हमारी जो जॉगर्स है Ankle Length और Narrow fitting परफेक्टली रेडी है। Joggers Pant Ki Ankle Length और Narrow fitting. सो दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो, लाइक कीजिए, आपका कोई भी डाउट या क्वेश्चन हो तो मुझे कमेंट करें। ये वीडियो उनके साथ जरूर शेयर करें जो स्टिचिंग में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हो। आज के वीडियो में इतना ही, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.